कम्प्यूटर सिखने के लिए हमारे चैनल माई कम्प्यूटर को सब्सक्राइब कीजिए तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले यदि आप नेटवर्किंग चैप्टर को पढ़ रहा है तो उसमें नेटवर्क टोपोलोजी बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक है तो आज के इस वीडियो में हम नेटवर्क टोपोलोजी में हाइब्रीड टोपोलोजी के बारे में बात करेंगे तो आएए देखते हैं हाइब्रीड टोपोलोजी किसे कहते हैं तो कंबिनेशन आफ फैरियस डिफ्रेंट टोपोलोजी इस काल्ड हाइब्रीड होता है ना या combination होता है different types topology या फिर डिफ्रेंट networking का अर्थात hybrid topology में कई सारे networking अर्थात कई सारे topology मिलकर hybrid topology का निर्माड करते हैं जब एक से अधिक topology एक साथ मिलते हैं तो उसे हम hybrid topology कहते हैं आईए हम चीतर के माध्यम से समझते हैं देखिए यह हमारा चीतर है तो इसमें देखिए यह बस topology है और इस ओर हमारा नीचे star topology जो की hub से जुड़ा है और इस ओर हमारा ring topology है तो देखिए बस, ring और star तीनों topology मिलकर हमारा hybrid topology का निर्माड करते हैं तो यही हमारा है की combination of various different topology is called hybrid topology तो यह रहा हमारा hybrid topology का figure आईए समझते हैं hybrid topology के advantage और disadvantage को तो सबसे पहले देखेंगे advantage तो सबसे पहला advantage है इस एक्स्ट्रेमली flexible यह जो hybrid topology है यह extremely flexible होता है और और अर्था जब इसका यूज किया जाता है seheat को large निटवर्क को create fox करने के लिए drone निटवर्क को बनाने के लिए hybrid topology का यूज किया जाता है यह thirdza एडवांटेज देखते हैं can be modify as per requirement के इसमें modify पर अलग-अलग requirement के लिए हम hybrid topology का use करते हैं यह रहा हमारा advantage यह disadvantage के बारे बात करते हैं तो disadvantage में पहला है इस यह टाइप आप network expensive जो hybrid topology है ना या expensive प्रकार है और थात यह बहुत ही महाँगा है क्योंकि इसमें कई सारे टोपोलोजी को मिलाना पड़ता है तब यह यह थो महाँगा हो गाई और डिजाइन अफ अ हाइब्रीड नेटवर्क इच वेरी कॉंप्लेक्स यह जो हैब्रीड टोपोलोजी का डिजाइन है यह बहुत ही कॉंप्लेक्स होता है और यह थर्ड डिस एडवांटेज को देखते हैं इंस्टालेशन इस डिफिकल्ट प्रोसेस हाइब्रीड टोपोलोजी को बनाना अर्थात इंस्टालेशन करना बहुत ही डिफिकल्ट प्रोसेस होता है तो आपको common topic मिलेगा उसी से आप advantage and disadvantage को निकालेंगे तो उमीद करते हैं कि आपको hybrid topology अच्छे से सौन में आया होगा तो next वीडियो में हम बात करने वाले हैं टोपोलोजी के बारे में तब तक के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजी और वीडियो को लाइक थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो